हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म Bsc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आपने थंबनेल में ही देख लिया होगा कि आज हम लोग माइकोलॉजी यानी कि fungi को स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक, किसके बारे में आज हम लोग जानेंगे? fungi के बारे में। ठीक है, और आपने देखा होगा कि जो fungi की है ये इंट्रोडक्शन की क्लास होने वाली है कि आज हम लोग fungi की पहली क्लास लेंगे जिसमें हम लोग इंट्रोडक्शन की बात करेंगे। ठीक, तो यह आपके बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर के, ठीक है, फोर्थ यूनिट का टॉपिक है। अगर आप बीएससी के साथ एमएससी कर रहे हो या फिर किसी भी कोर्स में हैं आप, तो आपके लिए ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक, तो आइए पहले समझते हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में कि इंट्रोडक्शन में आपको क्या-क्या। ठीक, पहले बात करते हैं जो ये माइकोलॉजी, इसको हम लोग fungi कहते हैं। ठीक, अगर हम लोग माइकोलॉजी को दो वर्ड में डिवाइड करें तो इसको हम लोग कहते हैं माइकीज एंड लॉगस। ठीक, यानी कि माइकोलॉजी एक ग्रीक वर्ड है, ठीक, जिसमें माइकीज का मतलब होता है मशरूम या फिर fungi एंड लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी कि study of fungi is known as mycology. ठीक, यानी कि हम लोग कह सकते हैं the branch of botany which deals with study of fungi is known as mycology. यानी कि अगर हम लोग fungi की स्टडी कर रहे हैं तो उस ब्रांच को हम लोग क्या कहते हैं? माइकोलॉजी। ठीक, अच्छा, जो इस फील्ड में, इस माइकोलॉजी या fungi के फील्ड में जो भी स्पेशलिस्ट होते हैं, जो भी साइंटिस्ट होते हैं, उनको हम लोग माइकोलॉजिस्ट के नाम से जानते हैं। ठीक, इतनी बात समझ में आई? जो भी इस फील्ड में ज़्यादा वर्क करते हैं, जो जिनको हम लोग क्या कहते हैं? माइकोलॉजिस्ट। चलिए बात करते हैं फादर ऑफ माइकोलॉजी, तो नाइकेली, ठीक, सॉरी माइचे माइकेली, ठीक, इनको हम लोग फादर ऑफ माइकोलॉजी भी कहते हैं या फादर ऑफ fungi भी कह सकते हैं। ठीक, चलिए अच्छा बात करते हैं जो fungi है जिसके बारे में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं, इसके क्या-क्या करेक्टर हो सकते हैं। तो आपको पता होगा जो fungi होता है वो कॉस्मोपॉलिटन होता है। कॉस्मोपॉलिटन का मतलब ये हर जगह पाए जाते हैं। ठीक, ये हर जगह पाए जाते हैं, वाटर में भी पाए जाते हैं, आपके, अ, लैंड एरिया पे भी पाए जाते हैं। ठीक, एपिफिटिक होती है, कुछ होते हैं जो अन्य जानवरों के ऊपर पाए जाते हैं। तो अनेक प्रकार के इसके डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि अनेक हैबिटेट की बात करते हैं तो अलग-अलग जगहों पे ये पाए जाते हैं, इसलिए इसको एक सिंपल वर्ड दे दिया गया है कॉस्मोपॉलिटन, यानी कि ये हर जगह पाए जाते हैं। ठीक, चलिए जब आप इसका थैलस देखेंगे ना, ये यूकैरियोटिक होता है। यूकैरियोटिक मतलब समझ रहे हैं कि इसका जो थैलस होता है वो डेवलप्ड होता है, ठीक, यानी कि यूकैरियोट की तरह होता है। ये नॉन ग्रीन होते हैं, यानी कि ग्रीन कलर के नहीं होते। क्यों? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, इसलिए नॉन ग्रीन कलर के होते हैं। आगे बात करते हैं, जो इसका सेलवाल होता है, सेलवाल जैसे सपोज करिए कि fungi है तो इसका जो सेलवाल होगा वो किसकी बनी होती है, काइटिन की, ठीक। और जो इसमें रिजर्व फूड मटेरियल होता है, reserve food material, reserve food material क्या होता है, जैसे अनफेवरेबल कंडीशन में, ठीक, ऐसी स्थिति आ गई कि fungi के पास भोजन करने के लिए कोई अब चीज़ें नहीं बची है, तो वो क्या करेगा, कुछ मॉलिक्यूल को, कुछ न्यूट्रिशन को अपने बॉडी के अंदर एकुमुलेट करे रहेगा, ताकि अगर कभी अनफेवरेबल कंडीशन आए तो उसको वो खा सके। तो इसलिए कहा जाता है कि जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है, जो fungi होता है, उसमें क्या पाया जाता है, ग्लाइकोजन पाया जाता है, ऑयल पाया जाता है और मैनिटॉल जैसे रिजर्व फूड मटेरियल पाए जाते हैं, ठीक। आप जब fungi देखेंगे ना तो उसकी जो बॉडी होती है ना वो हाइफा की बनी होती है। किसकी बनी होती है, हाइफा की, यानी कि ये क्या एक हाइफा है, ठीक। इसकी बॉडी ऐसे ऐसे हाइफा की बनी होती है, और या हो सकता है कि माइसीलियम की बनी हो। माइसीलियम क्या होता है, ग्रुप ऑफ हाइफा, यानी कि जब जैसे ये एक हाइफा है और जब बहुत सारे ऐसे हाइफा मिल जाते हैं और नेट लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, माइसीलियम। तो जो फंगल की बॉडी होती है, fungi की जो बॉडी होती है वो हाइफा की बनी होती है या फॉर्म ऑफ हाइफा, यानी कि ढेर सारे हाइफा से मिल के बनी होती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं माइसीलियम, ठीक। अब जो है हाइफा होता है वो कई तरीके का हो सकता है, जो आगे हम लोग समझने जा रहे हैं, ठीक। मैंने बताया कि जो fungi होती है उसकी बॉडी जो होती है वो हाइफा की बनी होती है, ठीक। तो अब जो हाइफा होती है उसकी बात करते हैं, टाइप्स ऑफ हाइफा। तो लिखा गया है यहाँ पे on the basis of presence or absence of septum hypha is of two types. जैसे सपोज करिए ये हाइफा है, ठीक, ये हाइफा है, क्या इस हाइफा में कोई सेप्टम प्रेजेंट है, ऐसे ऐसे यानी कि इसको अलग कर रहा है, इस पार्ट को इस पार्ट को कोई अलग कर रहा है, उसको हम लोग सेप्टम कहते हैं। क्या सेप्टम प्रेजेंट है कि एब्सेंट है, उसके आधार पे इसको दो प्र-, दो भागों में बांटा गया है, एसेप्टेट हाइफा और सेप्टेट हाइफा। एसेप्टेट का मतलब इसकी जो हाइफा होगा उसमें कोई ऐसे सेप्टा नहीं होगा, जिसमें नहीं होगा उसको एसेप्टेट हाइफा कहते हैं, जिसमें प्रेजेंट होगा उसको सेप्टेट हाइफा कहते हैं। अच्छा, बेसिकली ये सेप्टा क्यों प्रेजेंट होता है, जैसे सपोज करिए पूरा साइटोप्लाज्म इसमें भरा हुआ है, ठीक, तो ये पूरी एक प्लांट बॉडी इसकी हो गई, ठीक।
तो इस, इसको अलग करने के लिए क्या प्रेजेंट होता है, सेप्टा। ठीक, तो इस प्रकार के सेप्टम को, यानी कि अगर सेप्टा है, ऐसे मान लीजिए प्लांट बॉडी इसकी बन गई, अब इसमें सेप्टा नहीं है, कहीं सेप्टा नहीं है, उसको हम लोग एसेप्टेट हाइफा कहेंगे, जिसमें होगा उसको हम लोग सेप्टेट हाइफा कहते हैं। ठीक, तो वही लिखा गया है, the hypha without septum is known as aseptate hypha, it may be branched O R unbranched. यानी कि जो ये सेप्टा है, हो सकता है वो ब्रांच भी हो सकता है, वो अनब्रांच भी हो सकता है। यानी कि ऐसे एक सेप्टा बन गया, ये तो अनब्रांचिंग हो गई। अब ऐसे है, यहाँ से एक सेप्टा ऐसे ब्रांचिंग हो गई, देखें एक ब्रांच इधर से एक ब्रांच इधर से, तो कैसे हो गए ये सेप्टेट, ये अनब्रांच्ड हो गई, ये ब्रांच्ड सेप्टा हो गए। अच्छा, हो सकता है इसमें न्यूक्लियस एक सेप्ट एक ही हो, हो सकता है कि बहुत सारे इस पे न्यूक्लियस हो सकते हैं, तो ये यूनिन्यूक्लिएट हो सकते हैं या फिर मल्टी न्यूक्लिएट भी हो सकते हैं। ठीक, तो वही लिखा गया है, it may be branched O R unbranched and uninucleated O R multi nucleated. The multinucleated septum hypha is known as coenocytic. अब देखिए, मैंने बताया कि ये कोई ब्रांच है, हाइफा है, ठीक, तो इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस है, तो इसको हम लोग कहते हैं सीनोसिटिक हाइफा। ठीक, क्या कहेंगे, सीनोसिटिक हाइफा। यानी कि ये एसेप्टेट है, सेप्टा इसमें प्रेजेंट नहीं है, ब्रांच्ड है, ठीक, एंड सीनोसिटिक यानी कि एक से ज़्यादा इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट है। चलिए दूसरा आता है सेप्टेट हाइफा। सेप्टेट हाइफा किसे कहते हैं? ऐसे सेप्ट हाइफा जिसमें सेप्टम प्रेजेंट हो, जैसे हाइफा है तो उसमें क्या है, सेप्टा प्रेजेंट है, उसको हम लोग सेप्टेट हाइफा कहते हैं। ठीक, अब ये जो सेप्टा है वो कई तरीके से हो सकता है, सिंपल हो सकता है सेप्टम या फिर डोलीपोर सेप्टा हो सकता है। तो पहले बात करते हैं सेप्टा प्रेजेंट, उसको क्या कहते हैं हम लोग, सेप्टेट हाइफा कहते हैं। ठीक, जैसे सपोज कि ये कोई हमारी बॉडी है, किसकी, fungi की। अब सपोज के लिए हो सकता है कि सेप्टा में ऐसे सेप्टा का फॉर्मेशन हुआ हो, लेकिन हो सकता है इस सेप्टे के फॉर्मेशन के समय यहाँ पे कोई ऐसे पोर हो। देख रहे हैं आप, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये देख रहे हैं एक पोर आपको दिखाई पड़ रहा है। ठीक, क्या दिखाई पड़ रहा है, पोर। तो हो सकता है ये पोर प्रेजेंट हो, तो इसको हम लोग कहते हैं सिंपल पोर सेप्टा। क्या कहते हैं, सिंपल पोर सेप्टा कहते हैं। ठीक, अच्छा, अगर ये पूरा है तो इसको हम लोग सॉलिड सेप्टा के नाम से जानते हैं। ठीक, अच्छा, पहला मैंने क्या बताया, ऐसे सेप्टा बना हुआ है, ऐसे पूरा है, तो इसको सिंपल पोर सेप्टा कहते हैं। ठीक, सॉरी, इसको हम लोग सॉलिड सेप्टा कहते हैं। अगर इसमें कोई ऐसे पोर प्रेजेंट है तो इसको सिंपल पोर सेप्टा कहते हैं। ठीक, दो टर्म समझ गए। और या तो सेप्टा इसका हो सकता है डॉलीपोर सेप्टा। क्या हो सकता है? डॉलीपोर सेप्टा, यानी कि सेप्टी की जगह पे ऐसे कुछ स्ट्रक्चर यहाँ पे बने हुए दिखाई पड़ सकते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, डॉलीपोर सेप्टा। जो ये डॉलीपोर सेप्टा होता है ये fungi के बेसिडियोमाइसिटीज के मेंबर में देखने को मिलता है। ठीक, जिसके ऊपर क्या होता है, कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिसको हम लोग पैरेंथोसोम कहते हैं। ठीक, अब इसके बाहर कुछ जिलेटिनस शीथ भी होती है जो इसको क्या करती है, कवर करती है। अच्छा, बेसिकली ये क्यों बनाया गया है, ये सिंपल पोर सेप्टा या जो डॉली पोर सेप्टा होता है ना, ये जो इसमें मटेरियल्स होते हैं उसका एक्सचेंज करती है। जैसे, जैसे सपोज करिए ये बहुत सिंपल पोर सेप्टा बन गया, ठीक, ये सॉलिड सेप्टा है, इसका मटेरियल इसमें नहीं आ पाएगा, ठीक, ये हो गया। अगर यहाँ पे कोई पोर देखने को मिलेगा, ऐसे सपोज कीजिए पोर है, तो देखिए जो इसका मटेरियल होगा इसमें आएगा, इसका मटेरियल इसमें आ सकता है, या इसका मटेरियल इसमें जा सकता है, इसका मटेरियल, यानी कि जो इसमें साइटोप्लाज्म होंगे वो आपस में इंटरचेंजेबल होंगे। वही डॉलीपोर सेप्टा में भी होता है। ठीक है, जैसे डॉलीपोर सेप्टा यहाँ पे बन गया। ठीक, अब क्या है, इस पे एक छोटा सा ऐसे बना होगा जहाँ से इसके मटेरियल आपस में एक्सचेंज करेंगे। ठीक, चलिए इस बात को अब समझिए हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से। The septa without septum, sorry the hypha without septum, ठीक, सॉरी विथ सेप्टम, जैसे हाइफा है इसमें सेप्टम प्रेजेंट है, इसको सेप्टेट कहेंगे। ठीक, the septum is performed contain many small pores for exchange of material between two adjacent cell, यानी कि बताया गया इसमें पोर पाया जाता है जो दो पड़ोसी सेल के, दो पड़ोसी सेल के आपस में जो साइटोप्लाज्म में जो मटेरियल होगा उसका एक्सचेंज करते हैं। तो हो सकता है वो सिंपल पोर सेप्टा हो सकता है, ठीक, या सिंपल पोर हो सकते हैं। देखिए यहाँ पे सेल वॉल है, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये सेप्टम है, लेकिन इसमें बीच में क्या है, पोर है। या दूसरा क्या होता है, डॉली पोर सेप्टा है, ठीक, इस पे ऊपर की तरफ सेप्टल पोर या फिर पैरेंथोसोम पाया जाता है और इसको हम लोग डॉली पोर सेप्टा के नाम से जानते हैं। जो डॉली पोर सेप्टा वो किसका फीचर है, मेंबर ऑफ बेसिडियोमाइसिटीज का या फिर बेसिडियोमाइकोटीना का। ठीक, वही लिखा गया है बात यहाँ पे, the pore may be simple or are a dolipore, the simple pore occurs in the most of the fungi and dolipore septa occurs in the member of Basidiomycotina or Basidiomycetes. ठीक, in which pore is surrounded by Septal pore cap, O R R parenthosome. चलिए अब बात करते हैं on the basis of nucleus septate hyphae is of following type. जैसे मैंने बताया कि ये अब ऐसे कोई fungi है, ठीक, इसमें ऐसे सेप्टा प्रेजेंट है, ये ब्रांच्ड है, सेप्टा भी है, सेप्टा भी है। तो बात करें यहाँ पे सेप्टा प्रेजेंट है और उस पर न्यूक्लियस की संख्या है, उसके बेस पे हम लोग fungi को कई कैटेगरी में बांटते हैं, ठीक। यानी कि प्रेजेंट ऑफ सेप्टा, सेप्टा तो प्रेजेंट है और साथ ही साथ उसमें न्यूक्लियस कैसा है उसके आधार पे हम लोग इसको कई भागों में बांट, बांटते हैं, ठीक। जैसे सपोज करिए ये सेप्टेट हाइफा है, ब्रांच भी है, तो इसमें एक सेप्टा में एक न्यूक्लियस है तो इसको कहेंगे मोनोकैरियोटिक सेप्टा। एक से ज़्यादा यानी कि दो है तो डाइकैरियोटिक, बहुत सारे हैं, दो से ज़्यादा है तो मल्टी न्यूक्लिएटेड। पहला क्या है, पहला आपका ब्रांच है, सेप्टा प्रेजेंट है तो ब्रांच्ड है, सेप्टेट एंड मोनोकैरियोटिक यानी कि एक न्यूक्लियस है। इसमें क्या है, ब्रांच्ड भी है, सेप्टा भी प्रेजेंट है, यानी कि डाइकैरियोटिक, दो इसमें न्यूक्लियस आपको दिखाई पड़ रहा है एक एक सेप्टम में। तीसरा क्या है, ब्रांच्ड है, सेप्टा भी प्रेजेंट है और एक दो तीन, किसी किसी में तीन, किसी किसी में चार की संख्या में क्या है, न्यूक्लियस है, तो मल्टी न्यूक्लिएटेड। आगे बात करते हैं हम लोग, देखिए वही चीज़ें लैंग्वेज के माध्यम से भी लिखी है। It contain single nucleus in each cell, monokaryotic, dikaryotic में दो न्यूक्लियस, मल्टी न्यूक्लिएटेड में मोर देन टू न्यूक्लियाई। चलिए अब तीसरी बात आती है न्यूट्रिशन कि fungi जो होता है उसमें न्यूट्रिशन किस प्रकार से होता है, वो भोजन अपना कैसे करते हैं, ठीक, इसकी बात करते हैं हम लोग। तो देखिए आपको पता है कि जो fungi होते हैं वो हेट्रोट्रॉप्स होते हैं, यानी कि हेट्रोट्रॉप्स होते हैं यानी कि फोटोसिंथेसिस की क्रिया इसमें नहीं होती है। और स्टार्टिंग में ही मैंने बताया कि इसमें क्लोरोफिल एब्सेंट होता है, ठीक। क्लोरोफिल एब्सेंट होता है तो अपना भोजन कैसे लेता है, हेट्रोट्रॉप की तरह, यानी कि अदर एनिमल से, अदर प्लांट से अपना भोजन लेते हैं। तो fungi क्या हेट्रोट्रॉप्स है, बिकॉज क्लोरोफिल आर एब्सेंट. तो on the basis of nutritional fungi are classified into three groups, यानी कि वो अपना जो भोजन है वो तीन तरीके से ले सकते हैं। हो सकता है कि पैरासाइट हो या सिप्रोफाइट हो या फिर सिम्बायोटिक हो। अच्छा, पैरासाइट क्या होता है, यानी कि ऐसे fungi जो किसी होस्ट पे रह कर के अपना भोजन प्राप्त करें।
सेप्रोफिटिक क्या होता है? जो डेड या डिकेइंग मटेरियल से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। सिम्बायोटिक क्या होता है? जो आप कह सकते हैं कि इसका एग्जाम्पल आप लाइकेन समझ सकते हैं, ठीक। सिम्बायोटिक यानी कि ये किसी हायर प्लांट में, हायर प्लांट के रूट में रह करके अपना भोजन ले, या फिर आप कह सकते हैं कि किसी भी प्लांट पे या फिर ऑर्गेनिज्म में रह करके अपना भोजन ले, तो उसको क्या हो, उसको भी हेल्प हो इस, यानी कि दोनों पार्टनर को जब हेल्प होता है उसको सिम्बायोटिक कहते हैं, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है लाइकेन। तो मैंने बताया कि ये पैरासाइट भी हो सकते हैं। पैरासाइट का मतलब जो अपना भोजन किसी होस्ट से प्राप्त करे, ठीक। तो वही लिखा है the fungi which obtain their food or nutrition from the living plant or animal are known as parasite fungi. It is of two types, यानी कि पैरासाइट fungi दो प्रकार के होते हैं। तो उसमें पहला है ऑब्लिगेट पैरासाइट। ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या होता है? जैसे मान लीजिए fungi है और ये कोई उसका होस्ट है, ठीक, और ये होस्ट पे जा कर के रह रहा है और इसी से अपना भोजन पानी ले रहा है। अगर बाय डिफ़ॉल्ट इस होस्ट की डेथ हो गई, ये मर गया, तो ये भी आपका fungi भी मर जाएगा। इसको कहते हैं हम लोग ऑब्लिगेट पैरासाइट, यानी कि those fungi which obtain their food from living organism and can not live in absence of host. अगर होस्ट नहीं रहेगा तो ये भी मर जाएगा, ठीक। इसको हम लोग कहते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट। जैसे पक्सीनिया, पक्सीनिया एक प्रकार की fungi है जो डिजीज काज करती है वीट के प्लांट में, ठीक है। चलिए दूसरा आता है फैकल्टेटिव पैरासाइट। पहला क्या था? पहला आपका था ऑब्लिगेट पैरासाइट, दूसरा आपका फैकल्टेटिव पैरासाइट, यानी कि ऐसे fungi जो अपना भोजन किसी पैरासाइट पे, जैसे सपोज कि ये कोई fungi है और ये कोई होस्ट है, इस पे रह करके अपना भोजन ये प्राप्त कर रहा है पैरासाइट की तरह, लेकिन अगर ये ऑर्गेनिज्म मर भी जा रहा है, ठीक, अगर ये मर भी जा रहा है तो इसको खा जाएगा ये, ये जो इसकी बॉडी है, ये सपोज करिए होस्ट मर गया तो ये fungi क्या करेगा, इसी होस्ट से अपना भोजन पानी करेगा, ठीक। तो इसको हम लोग कहते हैं फैकल्टेटिव पैरासाइट। देखिए क्या लिखा गया है, यानी कि होस्ट है तब तो ये जीवित रहेगा, अगर होस्ट मर गया तब होस्ट को ही खा करके ये जीवन यापन करेगा। तो वही लिखा है the saprophyte fungi, saprophytic fungi which can live as the parasite as known as the facultative parasite. चलिए जैसे इसका एग्जाम्पल है फ्यूसेरियम और पाइसाइथियम। दूसरा मैंने बताया था सेप्रोफिटिक fungi. सेप्रोफिटिक fungi क्या होता है? जो अपना भोजन मटेरियल डेड या डिकेइंग ऑर्गेनिज्म से प्राप्त करता हो, ठीक। तो वही लिखा गया है the fungi which obtain their food from dead और decaying material organic material is known as saprophyte. Saprophyte भी दो प्रकार के होते हैं, ऑब्लिगेट सेप्रोफाइट या फिर फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट, ठीक। ऑब्लिगेट पैरासाइट में क्या होता है, जो fungi होगा वो अपना भोजन, ठीक, डेड या डिकेइंग मटेरियल से ही प्राप्त करेगा, वो पैरासाइट की तरह बिहेव नहीं करेगा, ठीक। पूरे लाइफ भर वो सेप्रोफाइट की तरह रहेगा, डेड मटेरियल से ही वो अपना भोजन प्राप्त करेगा, जैसे म्यूकर होता है। दूसरा है फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट, यानी कि पैरासाइट तो है, ठीक, अपना भोजन कैसे लेगा, अपना भोजन ये फैकल्टेटिव यानी कि डेड या डिकेइंग मटेरियल से लेगा। अगर डेड या डिकेइंग मटेरियल नहीं इसको मिल रहा है तो यह पैरासाइट की तरह बिहेव करेगा, यानी कि डेड या डिकेइंग मटेरियल है तो उससे भोजन तो लेगा ही लेगा, अगर वो नहीं है, डेड या डिकेइंग मटेरियल इसको नहीं मिल रहा है तो ये पैरासाइट की तरह बिहेव करेगा। ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या होता है, डेड या डिकेइंग मटेरियल से ही लेगा, पैरासाइट की तरह बिहेव नहीं करेगा। इसमें क्या है, ये पैरासाइट की तरह बिहेव करेगा। इसका एग्जाम्पल है अस्टिलेगो। क्या है, अस्टिलेगो। चलिए थर्ड आता है सिम्बायोटिक fungi, ठीक, यानी कि ऐसे fungi जो सिम्बायोटिकली तरीके से, यानी कि किसी ऑर्गेनिज्म के साथ अपना भोजन बनाए। जैसे, जैसे आपने लाइकेन के बारे में सुना होगा, लाइकेन, लाइकेन क्या है, ये एल्गल एंड फंगल का एसोसिएशन होता है, यानी कि एल्गी और fungi जब आपस में कंबाइन होते हैं तब लाइकेन का फॉर्मेशन होता है। तो एल्गी क्या करता है, फूड फॉर्मेशन करता है और ये सारी एक्टिविटी को कंट्रोल करता है। तो सिम्बायोटिक यानी कि दोनों आपस में एक साथ रह करके आपस में एक दूसरे को क्या करते हैं, सिम्बायोटिक की तरह कार्य करते हैं, आपस, आपस में रहते हैं, ठीक। जैसे लाइकेन है माइकोराइजा। माइकोराइजा क्या है, माइकोराइजा ये कहता है कि ये जो fungi होता है ये हायर प्लांट में या वेस्कुलर प्लांट के रूट में रहते हैं, उनसे अपना भोजन पानी लेते हैं और बदले में उसको न्यूट्रिशन देते हैं उस प्लांट को। तो इसका ये बेस्ट एग्जाम्पल है।
अच्छा, दो टर्म आता है, एक होलोकार्पिक और यूकार्पिक। होलोकार्पिक और यूकार्पिक। होलोकार्पिक क्या होता है, यूकार्पिक क्या होता है, वो समझिए। सपोज करिए कोई fungi की प्लांट बॉडी है और इसका वेजिटेटिव पार्ट है। जब वेजिटेटिव पार्ट कन्वर्ट हो जाए किसमें, रिप्रोडक्टिव पार्ट में, उसको हम लोग कहते हैं होलोकार्पिक। ठीक, इसमें यूनिसेलुलर fungi मोस्टली आते हैं। यानी कि जो fungi है उसका वेजिटेटिव पार्ट कन्वर्ट हो जाए रिप्रोडक्टिव पार्ट में, उसको हम लोग कहते हैं होलोकार्पिक fungi. इसमें जो है कि ज़्यादातर प्रिमिटिव जो यूनिन्यूक्लियर के, यूनिसेलुलर के fungi होते हैं वो आते हैं। ठीक, यानी कि होलोकार्पिक में क्या होता है, होलो का मतलब पूरा, संपूर्ण रूप से उसका जो वेजिटेटिव पार्ट होगा वो रिप्रोडक्टिव पार्ट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसमें यूनिसेलुलर fungi ज़्यादातर आते हैं। दूसरा होता है यूकॉर्पिक। यूकॉर्पिक का मतलब क्या होता है, यूकॉर्पिक में ये होता है कि कुछ पार्ट वेजिटेटिव के कुछ पार्ट, जैसे fungi है उसका जो वेजिटेटिव पार्ट होगा उसमें से कुछ पार्ट किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, रिप्रोडक्टिव पार्ट। यानी कि सारे पार्ट रिप्रोडक्टिव पार्ट में नहीं बदलते। ठीक, कुछ पार्ट जो है कि वेजिटेटिव पार्ट वो रिप्रोडक्टिव पार्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसको हम लोग यूकार्पिक कहते हैं। ठीक, चलिए बात करते हैं इसमें रिप्रोडक्शन की। तो जो fungi होता है उसमें रिप्रोडक्शन दो तरीके से होता है, ठीक, सॉरी तीन तरीके से होता है। पहला होता है वेजिटेटिव, दूसरा एसेक्सुअल, तीसरा सेक्सुअल। जो fungi में रिप्रोडक्शन है वो तीन तरीके से होता है। पहला होता है वेजिटेटिव, जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है वो फ्रेगमेंटेशन, बाइनरी फिजन और बडिंग के द्वारा होता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कई मेथड्स हैं, जैसे बाई जू स्पोर के द्वारा हो सकता है। ठीक, तो इसका जो फ्लैजिला होता है, ये इसका जो फ्लैजिला होता है ना, ये हो सकता है कि विपलैश टाइप का हो। विपलैश का मतलब एकदम सिंपल हो, उस पर कोई हेयर प्रेजेंट ना हो, तो उसको अगर हेयर नहीं प्रेजेंट उसको विपलैश कहते हैं, अगर प्रेजेंट उसको टिंसल टाइप का कहते हैं। बाई एप्लानोस्पोर, एप्लानोस्पोर के द्वारा हो सकता है जो कि नॉन मोटाइल होता है, उसके द्वारा भी इसका रिप्रोडक्शन हो सकता है। कोनिडिया के द्वारा हो सकता है। ठीक, तो तीन मेथड से इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलता है। पहला क्या था, बाई जू स्पोर, दूसरा बाई अल्पानोस्पोर, ठीक, तीसरा होता है कोनिडिया के द्वारा। ठीक, बात करते सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, ठीक। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं, ठीक, जो भी अभी तक टॉपिक हमने पढ़ाया, ये जो पीडीएफ है आपका 62 पेज में है फोर्थ यूनिट का, ठीक। ऐसे ही हमने सेकेंड यूनिट, थर्ड यूनिट और फोर्थ यूनिट इन सारे चैप्टर को कवर कर चुका है। ये आज हम लोग फोर्थ यूनिट पढ़ रहे हैं। पाँचवा, सिक्स, सेवन और एट इन सब यूनिट का पीडीएफ हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अगर आप इसका पेड बैच लेना चाहते हैं, ठीक, आप यानी कि इसके पीडीएफ को ख़रीदना चाहते हैं तो हमारे दिए गए व्हाट्सअप नंबर nine five nine eight three zero eight zero four four पे, sorry three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, ठीक। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली डेली नोटिफिकेशंस मिलते रहे, ठीक। चलिए हम लोग फटाक से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को कवर करते हैं। जो fungi में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो तीन स्टेप में कंप्लीट होता है। पहले होता है प्लाज्मोगैमी, यानी कि फ्यूजन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक, कैरियोगैमी, ठीक, सॉरी, हाँ हाँ, ठीक, फ्यूजन ऑफ कैरियंस यानी कि न्यूक्लियस, देन उसके बाद मियोसिस, यानी कि तीन स्टेप में कंप्लीट होता है इसका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। पहले प्लाज्मोगैमी होगा, फिर कैरियोगैमी होगा, फिर मियोसिस होगा। कैरियोगैमी में क्या, प्लाज्मोगैमी में क्या होगा, जैसे दो ये सेल्स हैं, इसके पहले प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपस में फ्यूज करेंगे, देन इसमें जो दो न्यूक्लियस वो न्यूक्लियस आपस में फ्यूज करेंगे, फिर इसमें डिवीजन होगा यानी कि मियोसिस होगा, तो एक से चार स्पोर यहाँ पे यानी कि चार fungi बनेगा, ठीक। ये कंप्लीट प्रोसेस होती है, ठीक। तो आइए पहले हम लोग प्लाज्मोगैमी का नाम, प्लाज्मोगैमी के बारे में समझते हैं, ठीक ठीक। देखिए मैंने बताया इसमें क्या होता है, प्लाज्मोगैमी में दो सेल के जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होते आपस में फ्यूज करते हैं, तो वही लिखा गया है इन दिस प्रोसेस फ्यूजन, या F U S I O N लिख लीजिएगा, fusion of protoplasm of two gametes who are gametangium, ठीक, takes place. The gam plasmogamy occurs by following method. Plasmogamy कई तरीके से हो सकता है। पहला है आपको प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशन, क्या है, प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशन, ठीक।
इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें ये प्लानोगैमी बहुत ही सिंपल मेथड होता है, इसमें दो गैमीट आपस में फ्यूज करते हैं। लेकिन बात ये आती जो इसमें गैमीट होते हैं ना वो कई तरीके के हो सकते हैं। हो सकता है कि आइसोगैमी हो, यानी कि दोनों मेल और फीमेल गैमीट एक जैसे दिखाई पड़े, उसको हम लोग आइसोगैमी कह सकते हैं, यानी कि मेल फीमेल लेकिन आप एक जैसे दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन एक मेल होगा दूसरा फीमेल की तरह बिहेव करेगा, इसको हम लोग कहते हैं आइसोगैमी। इसमें भी देखिए दो गैमीट फ्यूज करेंगे लेकिन दोनों आइडेंटिकली एक जैसे यानी कि सिमिलर होंगे। दूसरा होता है एन आइसोगैमी, यानी कि एक बड़ा होगा, यानी कि दोनों एक जैसे होंगे, ठीक, मार्फोलॉजी में इसके एक जैसे होंगे, इसके अलग-अलग होंगे, मार्फोलॉजी में इसके अलग होंगे, इसके अलग होंगे। दूसरा क्या होता है ऊगैमी। अच्छा, जो आइसोगैमी होते हैं दोनों मोटाइल होते हैं, एन आइसोगैमी में भी दोनों मोटाइल होते हैं, लेकिन ये दोनों के शेप एक जैसे होते हैं, इसके शेप अलग-अलग होते हैं, ठीक। अच्छा, दूसरा होता है ऊगैमस। ऊगैमी में क्या होता है, जो मेल होगा वो मोटाइल होगा, यानी कि जो मेल वाला पार्टनर होगा उसमें फ्लैजिला पाया जाएगा, जो नॉन यानी जो फीमेल वाला पार्ट होगा वो नॉन मोटाइल होगा, फ्लैजिला नहीं पाया जाएगा, ठीक। तो मैंने बताया कि प्लाज्मोगैमी जो होता है, प्लानोगैमेटिक कॉपुलेशन कई प्रकार से होते हैं, एनाइसोगैमी भी हो सकता है, आइसोगैमी भी हो सकता है और ऊगैमी हो सकता है। आइसोगैमी में क्या होगा, दोनों एक जैसे दिखाई पड़ेंगे, ठीक, दोनों एक जैसे दिखाई पड़ेंगे, दोनों मोटाइल होंगे। एनाइसोगैमी में दोनों अलग-अलग तरीके से होंगे, वो भी फ्लैजिला होगा यानी कि मोटाइल होंगे। ऊगैमस में क्या होगा, एक फीमेल वाला बड़ा होगा, मेल छोटा होगा, जो छोटा होगा यानी कि मेल छोटा है तो वो मोटाइल होगा, फीमेल बड़ा होगा वो नॉन मोटाइल होगी। चलिए, दूसरा होता है गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट। गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट में क्या होता है, इस प्रोसेस में ये होता है कि मेल और फीमेल गैमेट, ये मेल गैमेट है और ये फीमेल गैमेट, यानी कि मेल गैमेट को एंथ्रीडिया कहते हैं और फीमेल गैमेट को ऊगोनियम कहते हैं। मेल गैमेट फीमेल गैमेट आपस में कांटेक्ट में आते हैं, कांटेक्ट में आते ही एक एंथ्रीडियल ट्यूब बनाते हैं, ऐसे एक ट्यूब बनाएंगे, ठीक। जैसे ही क्या होगा इसमें male gamete antheridia, female gamete oogonium, ठीक, एंथ्रीडिया ऊगोनियम आपस में कांटेक्ट में आएंगे। जो एंथ्रीडिया होगा, एंथ्रीडिया यहाँ का जो इसका न्यूक्लियस होगा ना वो इसमें ट्रांसफर कर देगा ऊगोनियम के पास। यहाँ पे एक डक्ट, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बनाएगा जो इसमें ट्रांसफर कर देगा। अब क्या होगा, ये कुछ टाइम तक क्या करेंगे, इसमें जब ट्रांसफर कर देगा ना, ये फ्यूज नहीं करेगा, कुछ टाइम तक फ्यूज नहीं करेगा, तो क्या होगा, फ्यूज नहीं किया कुछ टाइम रहेगा दोनों एक दूसरे के पास, फिर कुछ टाइम के बाद ये फ्यूज कर जाएंगे, यानी कि तुरंत फ्यूज नहीं करते, कुछ टाइम के बाद फ्यूज कर जाते हैं। तो इसको कहते हैं गैमेटेंजियल कॉन्टेक्ट के द्वारा। ठीक, चलिए तीसरा है गैमेटेंजियल कॉपुलेशन। गैमेटेंजियल कॉपुलेशन में क्या होता है, इस मेथड में ये होता है कि दो मेल और फीमेल गैमेटेंजिया आपस में आते हैं इस विधि, इस प्रकार से, ऐसे यहाँ पे, यहाँ पे फिगर बना हुआ है। ठीक, ये मेल ये फीमेल, दो ये माइनस स्ट्रेन लिखा है, यानी कि फीमे-, फीमेल है ये मेल, दोनों आपस में आएंगे कांटेक्ट में। ठीक, कांटेक्ट में आएंगे तो इसके जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपस में फ्यूज कर जाएंगे। ठीक, और ये एक नया लाइकेन का फॉर्मेशन, सॉरी, एक नया fungi का फॉर्मेशन कर देते हैं। ठीक, जिसमें राइजोपस देखने को मिलता है। इसका एग्जाम्पल आप लोग जानते हैं, राइजोपस में इस प्रकार से फर्टिलाइजेशन होता है। ठीक, तीसरा है स्पर्मेटाइजेशन। स्पर्मेटाइजेशन में क्या होता है, इसमें ये होता है, जैसे ये, ये होता है कि जो इसका मेल पार्टनर होगा स्पर्मेसियोफोर पे स्पर्मेटसिया लगा होगा, स्पर्मेटियोफोर पे स्पर्मेटिया लगा होगा। ठीक, ये मेल पार्टनर होगा, ये फीमेल पार्टनर। अब उस पर क्या बना हुआ है, स्पर्मेसिया। ठीक, तो ये एयर के द्वारा, हवा के द्वारा ये ट्रांसफ़र हो जाएगा फीमेल पार्ट के पास। ये मेल है ये फीमेल, यहाँ पे क्या होगा, ये इसके पास जाएगा हवा के द्वारा। ठीक, तो प्लाज्मोगैमी होगा। प्लाज्मोगैमी का मतलब ये इसके पास जब जाएगा तो इसमें इंटर कर जाएगा इसके फीमेल पार्टनर के पास। जब फीमेल पार्टनर के पास जाएगा तो क्या करेंगे, इसका न्यूक्लियाइस और फीमेल का न्यूक्लियाई, मेल और फीमेल की न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज करके एक नया प्लांट बॉडी बनाएगी। या ये हवा के द्वारा हो सकता है या इंसेक्ट के द्वारा भी हो सकता है। तो वही लिखा गया है, in this process male gamete O R R spermatia receptacle, ठीक, sorry receipt female, female hypha fuse together, spermatium transfer its nucleus into the female hypha, the male gamete O R spermatia carried out to female hypha through air and insect. मैंने बताया कि ये मेल पार्टनर है, ये फीमेल पार्टनर है। मेल पार्टनर जो स्पर्मेसिया होगा हवा के द्वारा या फिर इंसेक्ट के द्वारा फीमेल पार्टनर के पास पहुंचा, जो आपस में फ्यूज करके एक नया प्लांट बॉडी बनाएगा, जो कि पक्सीनिया में देखने को मिलता है। ठीक, चलिए एक है आपका सोमेटोगैमी, ठीक, क्या है? सोमेटोगैमी। इसमें क्या होता है, दो सोमेटिक होंगे, ठीक, क्या करेंगे, आपस में कांटेक्ट में आएंगे, ये अपना न्यूक्लियस ट्रांसफ़र कर देगा इस वाले बॉडी में, ठीक। कॉन्जुगेशन आप समझिए कि कॉन्जुगेशन ट्यूब बना करके अपना न्यूक्लियस इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे, ठीक, जिसको हम लोग सोमेटोगैमी के नाम से जानते हैं। तो अभी तक आपने प्लाज्मोगैमी के बारे में देखा कि प्लाज्मोगैमी कई तरीके से हुआ। कौन-कौन सा तरीका था, मैंने बताया कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा उसमें तीन स्टेप होगा, पहला प्लाज्मोगैमी, दूसरा कैरियोगैमी, तीसरा मियोसिस। तो प्लाज्मोगैमी कई तरीके से मैंने दिखाया आपको, क्या था, प्लेनोगैमेटिक कॉपुलेशन, ठीक, उसके बाद मैंने बताया गैमेटेंजियल कॉन्टेक्ट, ठीक, तीसरा मैंने बताया गैमेटेंजियल कॉपुलेशन, फोर्थ मैंने बताया स्पर्मेशिया के द्वारा, चौथा सोमेटोगैमी के द्वारा। तो ये पांच प्रकार से हमने बताया कि इसके बारे में, प्लाज्मोगैमी के बारे में। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों के आपस में फ्यूज कर रहे हैं, ठीक, प्लाज्मा मेम्ब्रेन दोनों को आपस में फ्यूज कर रहे हैं। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो फ्यूज कर गए, अब जो उसका न्यूक्लियस होगा दो अलग अलग स्ट्रेन वाले के, उसके, उसका जो न्यूक्लियस जब फ्यूज करेगा उसको हम लोग कैरियोगैमी कहते हैं, ठीक, यानी कि study of karyon is known as nucleus. तो आपस में अब न्यूक्लियस जब फ्यूज करेगा तो ये यन है और ये भी यन, दोनों की जब यन यन आने की फ्यूज करेंगे तो टू यन न्यूक्लियस इसका बनेगा। तो इस प्रोसेस को हम लोग कैरियोगैमी कहते हैं। अब कैरियोगैमी हो गया टू एन स्ट्रक्चर, तो क्या होगा, मियोसिस होगा, ठीक, यानी कि डिप्लॉइड से हैप्लॉइड बनाना है तो एक न्यूक्लियस से चार सेल बनेंगे, ठीक, फोर हैप्लॉइड सेल बनेंगे, यानी कि एक सेल टू एन का है ये, तो इससे चार सेल बन जाएगा जो कि सारे कैसे होंगे, हैप्लॉइड होंगे। तो ये कंप्लीट प्रोसेस होता है किसमें, आपके, अ, रिप्रोडक्शन में, ठीक। तो ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस रहा fungi के बारे में। कल की क्लास में हम लोग क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे fungi का, ठीक, क्लासिफिकेशन ऑफ fungi कल के लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। तो आज मैंने क्या पढ़ाया आपको, मैंने ये पढ़ाया fungi क्या होती है, इसके कैरेक्टर के बारे में बताया, ठीक। दूसरा मैंने बताया कि इसमें इसका जो प्लांट बॉडी होती है वो हाइफा की तरह होती है, ठीक, हाइफा की तरह होती है। जो हाइफा होते हैं, अगर एक है तो हाइफा, बहुत सारे हाइफा मिल जाते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, माइसीलियम कहते हैं, ठीक।
अब जो हाइफा है वो कई प्रकार से हो सकते हैं, सेप्टेट हो सकता है और एसेप्टेट हो सकता है। एसेप्टेट मैंने बताया, ठीक, जिसमें सेप्टा प्रेजेंट नहीं होगा। सेप्टेट में सेप्टा प्रेजेंट होगा। सेप्टा वो कई प्रकार से हो सकते हैं, सिंपल, सॉलिड या फिर टॉलीपोर हो सकते हैं। फिर उसमें न्यूक्लियस, सेप्टम में न्यूक्लियस कैसा उसके बारे में बताया, uni nucleate, di nucleate, multi nucleate. फिर मैंने बताया कि ये भोजन कैसे लेंगे, तो पैरासाइट की तरह ले सकते हैं, सिम्बायोटिक और पैरासाइट सेप्रोफाइट सिम्बायोटिक की तरह हो सकता है। फिर उसमें मैंने रिप्रोडक्शन की बात की, जिसमें वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बताया। कल की क्लास में हम लोग इसके क्लासिफिकेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर आपके कोई डाउट, कोई क्वेरीज, कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में आप अपने डाउट, क्वेरीज, क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ fungi.